अमेरिका जाने वाले, तो आज वो अपने… जोधर के लिए पहचानते रहे। 1988 के दौर में दूरदर्शन पराने वाले टी टाइम मनुरंजन नाम के एक प्रोग्राम से राजुश्रिवास्तव ने कौमेडी की दुनिया में कदम रखा। इस प्रोग्राम को स्टैंड अप कौमेडी का पहला प्रारूप मना जाता है। इसमें राजुश्रिवास्तव अपनी पहचान बनाने की कोशिश करते दिखाई दिये। राजुश्रिवास्तव ने बताया था कि जब वो मुंबई पहुँचे तो उन्हें अपनी गुजर बसर के लिए आटो चलाना पड़ता था। उन्होंने BBC को बताया था कि वो सवारियों को हसाया करते थे। जिसके बदले उन्हें अच्छी टिप मिल जाती थी। कभी-कभी शो भी मिल जाते थे। और इसी तरह एक सवारी के रेफरेंस से उन्हें बड़ा ब्रेक भी मिला। संघर्ष के दौर को पार करते हुए राजु श्रिवास्तव दा ग्रेट इंडियन लाफ्टर चैलेंज शो तक पहुँचे। जहां उन्होंने दा किंग ओफ कॉमेडी का खिताब जीता। वो रियालिटी शो बिग बॉस के तीसरे सीजन में शामिल हुए। इसके बाद उन्होंने कॉमेडी का महा मुकाबला शो किया। उन्होंने अपनी पतनी शिखाश श्रिवास्तव के साथ डांसिंग शो नच बलिये में भी हिस्सा लिया। वो कॉमेडी नाइट्स विद कप से चुनावी मैदान में उतरे। लेकिन बाद में उन्होंने अपना टिकेट लोटा दिया और भारतिये जंता पार्टी का दामन धामा। राजुश्री वास्तव के परिवार में उनकी पतनी शिखाश और दो बच्चे अंतरा और आयुश्मान है।